अगाजी घर खरीदने वालों के लिए अच्छे दिन लेकर आया है अगर आप घर खरीदने की सोच रहे हैं तो ये आपके लिए सबसे अच्छा मौका है नए साल पर बैंकों ने देशवासियों को तोफा देना शुरू भी कर दिया है रेट कट कर बैंक ने घर खरीदने वालों के लिए कर्ज सस्ता किया है जिससे सपनों का घर खरीदने खरीदना उनके लिए फायदे का सौदा साबित होगा 2017 में गर बनाने के लिए 12 लाख रुपिये तक के कर्ज पर ब्याज में तीन प्रतिशत की छूट दी जाएगा नए साल का बहतरी नगाज घर खरीदने वालों के अच्छे दिन सस्ते घर का सच होगा सपना भले ही नोटबंदी ने आम आदमी को थोड़ी परिशानी दी पैसे के लिए लाइनों में भी खड़ा होना पड़ा लेकिन ये नोटबंदी का ही असर है कि बैंकों के पास पैसा आया और उस पैसे का फाइदा बैंकों ने सस्ते कर्ज के तौर पर ग्रहाकों को देना शुरू किया देश के सबसे बड़े बैंक, SBI के साथ साथ कई बड़े बैंकों में आम आदमी के लिए कर्श सस्ता किया SBI ने मार्जनल कॉस्ट पर अधारित लैंडिंग रेट, MCLR में 0.99% की कटोती की है इस से होम आटो और परसल लोन सहीद, दूसरे लोन सस्ते हो गए है इस कटोती के साथ महिलाओं के लिए SBI का होम लोन रेट 8.96% और बाकियों के लिए होम लोन रेट 8.65% हो गया है हालाकि रेट कटोती का फाइदा नए ग्रहकों की होता है, पुराने ग्रहकों को इसका फाइदा उठाने के लिए स्वीचिंग फीज चुकानी होती है लेकिन इस बार SBI ने पुराने ग्राहकों को स्विचिंग फीस पर थोड़ी रहत दी है दूसरे जो बैंक के ग्राहक हैं वो अगर शिफ्ट करना चाहते हैं उनकी जितना जो हम लोग का जो ड्यू डिलिजेंस है वो तो हम लोग को करना पड़ेगा लेकिन इस बार के लिए हम लोग ये भी डिसाइड किये है कि ये जो हमारी स्विचोवर फी है वो हम लोग लोन के साथ जोड़ देंगे ताकि उनको अफ्रंट देने की जो असुदा होती है वो न होए SBI के अलावा कई और बैंकों ने ग्रहाकों को नए साल का तोफ़ा दिया है PNB ने MCLR दरों में 0.7% की कटौती की है PNB ने एक साल की अबदी वाले लोन के लिए MCLR में 0.7% घठा कर 8.4% कर दिया है 3 साल के लिए 8.6% और 5 साल के लिए 8.7% किया है Union Bank of India ने MCLR में 0.6% से 0.9% की कटौती की है एक साल के लिए MCLR को घठा कर 8.6% किया है वही देरा बैंक ने एक साल तक के लोन पर MCLR 0.7% की कटौती की है और अब रेट 8.5% हो गया है जबकि कोटक महिंद्रा बैंक ने 0.4% की कटौती की है बैंक ने MCLR में 0.9% से 0.5% की रेट कट का एलान किया है बेशक परधायमंत्री मोदी ने 31.9% को राज के नाम संदेश में ग्रागों को फायदे का ध्यान अखने को कहा था लेकिन इससे पहले ही State Bank of Crown Court ने लोन दरों में कटौती की थी वह IDBI Bank ने भी इसमें 0.6% की कटौती की थी जानकारों का महनना है कि RBI महंगाई दर में ग्रावट को देखते हुए जल्दी रेट कट का एलान कर सकता है अगर ऐसा होता है तो बैंक ब्यास दरों में और कटौती कर सकते हैं Bureau Report Z Media तो सस्ता कर्ज अब हो रहा है बैंकों की तरब से बैंक सस्ते कर्ज का तोफ़ा इस नए साल में दे रहे हैं तो आपके लिए बहुत मुफीद वक्त हो सकता है ये घर खरीदने का क्योंकि रियल स्टेट मार्केट में भी डीम मोनेटाजेशन के बाद हमने डाउन टेंड देखा है और इसके बाद अब बैंकों ने भी कर्ज सस्ता किया मिरसाथ इस पर बात करने के लिए मयूर शाह होंगे M.D. महराथन ग्रूप मिरसाथ अश्विंदर राज सिंग होंगे CEO जेलल इंडिया मिरसाथ इस पर बात करने के लिए राजी उतलवार होंगे CEO DLF और मिरसाथ अश्विंदी कुमार होंगे चेर्में देना बैंक आप सभी लोगों का बहुत स्वागत थे और अश्विंदर सबसे पहले में आपके पास आऊंगा अश्विंदर आपको लगता है कि ये एक परफेक्ट टाइमिंग है क्योंकि घरो रियल स्टेट इंडिस्ट्री पहले सी काफी मंदी से गुजर रही थी नोट बंदी यानि डी मोनेटाइजेशन के बाद और हमने देखा कि रियल स्टेट सेक्टर में और आब बैंको ने भी कर्ज सस्ता किया है इस से अच्छी चीज कोई होई निहीं सकते थी मेरे हिसाब से और यविनिगा है कि बेंकों ने सीधे ही लगबग एक परसेंट का रियट कट किया है आज तक मेरे याद बात भी नहीं आ रहा कि एक परसंट का एक ही बारी में जटके से कभी रेट अफ इंट्रेस्ट कम हुआ हो इसका बहुत बड़ा इंपक्ट आपकी एमाइस पर पड़ेगा लोगों की बाइंग कपैस्टी पर बड़ेगा लोगों क्या जो ओवराल बजट है इससे पड़ेगा जिससे लॉट आफ न्यू लाँचेज आर आपके पास आना चाहूंगा सर रेट में जो क्योंकि बड़ी लोग सवाल ही पूछ रहे हैं कि रेट में जो कटौती हुई है वो एक्जिस्टिंग कस्टमर्स को मिलेगी या केवल निव कस्टमर्स को मिलेगी तो फाइदा होगा या सब को होगा फाइदा में से लार जब भी रिवाइज होता है वो जो फ्रेश लोन होते हैं उस पर अप्लिकेवल होता है पुराने लोन जब रिवीर रुनियोर्स के लिए आएंगे तब उन पे इंप्लिमेंट ठीक है मतलब सार रेट कट के बाद आप य इन कासा विद एस और गोइंग फ़रवर्वड आप टोल यू इट विए अप्लिकेवल न्यू लोन्स ओंली एग्जिस्टिंग लोन्स में अधर रेट कट के साथ ही नए ग्रहाग जुडेंगे और क्या ज्यादा से ज्यादा लोग घर खरीदने में दिल्चस्पी लेंगे बैंकों कभी से फाइदा होगा? हाउजिंग प्राइजेश देल बी गुट डिमांड फर हाउजिंग इस इस वत आई थेंग नियर फिचर ओके सर आप रहें हैं मिस्टर शाह स्वागा थे आपका जी बिजनस पर तो मिस्टर शाह क्या लगता है आपको कि यह बहुत सहीव वक्त है एक एंड यूजर को एक काम इंसान को घर खरीदने के लिए क्योंकि इतना चीप लोन और इसके अलावा इतना मार्केट भी डाउन आप अपने जपनों का घर अपने बज़ट में खरीद सकते हैं हाँ मुझे लग रहा है कि ऐसा कभी भी माहुल क्रियेट हुआ नहीं है जैसे देखा जाएगा तो इंट्रेस्ट रेट विच इस अराउंड 8.6 होम लोन जो है वो हमारा 2009 में जो एक होम लोन का रेट था वो वापस आ गया है और उसके उपर सोवान सोने पर सुवागन जैस अपना जो बोला जाता है वैसे इंट्रेस्ट सब्वेंशन जो डिकलेर किया है जो बारा लाग तक की लोन आपको 5.6 परसेंट तक मिल सकती है और 9 लाग की लोन जो है वो आपको 4.6 परसेंट तो अभी यह जो है करीबन 25 लैक्स और 30 लैक्स के जो फ्लैट्स है उसके लिए बहुत ही फाइदा मंद हो जाएगा यह पर्टिकुलर जो इंट्रेस्ट सब्वेंशन आया है उसके वज़े से एन ओवर आल एक वन परसेंट रिडेक्शन इन इंट्रेस्ट रेट विल बीग बूस्ट टू एंटेर हाउसिंग इंडस्री ओके मेरा सवाल भी यही था मैं अ पहले से ही आये हैं for the last you know इस साल हमने बहुत improvement देखिया problem real estate industry में यह है कि जिसको real estate के बारे में कुछ नहीं पता है वो भी real estate के बारे में comment करता रहता है और पूरी दुनिया उसको बहुत seriously लेती रहती है so for example इससे सबसे important चीज उसके कारण क्या होता है confusion हो जाती है और confusion से sentiment down हो जाता है so if you look at markets some कई markets like Bangalore पूना यह पहले से ही काफी अच्छा कर रही है और अभी आने से जिस तरह का भी आपके जैसे बहुत सारी ऐसे जैसे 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 जो मैंने दो मैंने च्छे मैंने पर कुछ रिपोर्ट्स जारी करती है और रिपोर्ट्स में का जाता है कि दिल्ली अंचार में तो लागों inventories पड़ी है बिल्डर नए प्रोजेक्ट में जाहीं नहीं रहे हैं तो वो क्या वो जो एक sentiment था वो खत्म हो रहा है नहीं वो आप बिल्कुल ठीक बोल रहे हैं बट वो पिछले दो-तीन साल से ऐसा रहा है बट मुझे लग रहा है कि आप जो end user है end user ने वो sentiment को overtake करकर decision लेना शुरू कर दिया था जो first time बाहर था उसने decision लेना शुरू कर दिया था especially new properties में और अब इसके साथ real estate के अंदर वाकरी में अच्छे दिन आने वाले हैं because affordability बहुत बढ़ जाएगी affordable homes की affordability और जादा बढ़ जाएगी उनके लिए जो interest rate है वो actually 50% कम हो गया है अगर आप 9 लाग का या साड़े 12 लाग का लोन ले रहे है और overall भी अगर आप बड़ा लोन लेते हैं अगर किसी ने एक करोड का लोन लिया हुआ है उसके ओपर एक परसेंट का मतलब है कम से कम बीस पच्छिस हजार बीस एक हजार क सेविंग पर मन्त विच इस दो से धाई लाग का कैश फ्लो का आपको पॉजिटिव इंपक्त आएगा सो यह बहुत ही पॉजिटिव न्यूज है और इसको ग्राकों को पॉजिटिव लेकर अच्छी तरीके से जो वो अपने डिसीजन पोस्ट पॉन कर रहे थे उसको डिवलपर्स हैं उनके लिए एक बड़ी अच्छी बात है कंश का कंशुमर या कस्टमर के लिए तो ही लेकिन डिवलपर के लिए अच्छी बात है कि अब डिमांड क्रियेट होगी इंडस्ट्री में यह विन-विन फॉर आल है इंट्रेस रेट जबी कट होता है न तो विन-विन फॉर एंटायर हाउजिंग एंड रियल एस्ट्री इंडस्ट्री नहीं के लेकिन मैं तो उससे एक्सेंट करके बोलूंगा कि इडिज एकॉनोमिकल ग्रोथ एंगल से भी बहुत ही हमने देखा है जब लीमन प्रेजर्स का जबी कॉलैप्स हुआ था 2008 में आपने देखा होगा कि मार्च 2009 ऑनवर्ड हाउजिंग एन अफॉर्डेबल हाउजिंग ने ही पूरा एकॉनोमिक ग्रोथ एंड बूस्ट किया था बिल्कुल है तो आप रही है मेरे साथ एक रिपोर्ट अपने दर्शकों को दिखाते हैं बेशक बैंकों ने नए साल में ग्राकों को सस्ते कर्ज का तोफा दिया वही सरकार ने भी 12-17 की शुरुवात में देश की जनता को सौगात दी कैसे सरकार सस्ते घरों की कमी दूर कर करने जा रही है यह रिपोर्ट हम आपको दिखाते हैं शेहरों में लोगों को सस्ते घर देने के लिए मोधी सरकार पहले ही हाउसिंग फॉर आल के महत्वकांशी टागेट के साथ आगे बढ़ रही है अब सस्ते घरों की कमी को दूर करने के लिए सरकार ने एक और बड़ा कदम उठाया है प्रधारमंत्री अवास योजना के तहट पीम ने शेहरी गरीबों को 9 लाक रुपे तक के हाउसिंग लोन के ब्याज पर 4 प्रतिशत की सबसीडी का एलान किया है जबकि 12 लाक रुपे तक हाउसिंग लोन के ब्याज पर 3% की छूट मिलेगी सरकार पहले से ह क्रेडिट लिंक सबसीडी स्कीम के तहट EWS और LIG को 6 लाक रुपे तक के लोन पर 6.5% की इंटरेस्ट सबसीडी दे रही है इसका मतलब यह है कि नई स्कीम के बाद आफॉर्डेबल हाउसिंग सेगमेंट में बूस्ट आने वारा है परधार मत्री अवास यूजने के तहट सरकार ने अभी तक करीब 14 लाक अफॉर्डेबल हाउस कंस्रेक्शन को मनजूरी दी है हलाकि 2022 तक हाउसिंग फॉर आल के टागेट को पूरा करने के लिए इस स्पीड को काफी बढ़ाने की जरुवत है दो करोर घर शेहर में जबकि 4 करोर घर गरमिल इलाकों में बनाए जाने है प्रकाश प्रीदर्शी जी मेडिया दिल्ले मिस्टर तलवार सुआ गया था आपका जीब बिजनस पर मिस्टर तलवार बैंक्स ने भी रेट कट किये है MCLR में काफी आल्मोस्ट एक परसंट तक का रेट कट हुआ है आपको लगता है कि ये बहुत अच्छा मोखा है और आपका end user जो कितने दिनों से घर खरीदने की सोच रहा था आप उसको सोचना नहीं घर खरीदना चाहिए बिल्कुल घर खरीदना चाहिए सबसे पहले में आपकी सरे दर्शकों को पूरी जीब बिजनस की टीम को और आपको निजी तोर पे ने साल की मुबारक बात देना चाहूँ शुक्रिया सानाब को भी ये बताते हुए कि जो प्रधान मंत्री जी ने जो अनॉंस्मेंट की है कि सबसीडी दी जाएगी लोन्स पे और जितने भी अफोर्डबल हाउसिंग है वो नौलाख तक लोगों को कम ब्याजदर पे पैसा मिलेगा उससे एक बहुत बड़ी कठिनाई रिजॉल्व होगी और एक बहुत प्रहतसान मिलेगा हाउसिंग कंस्रक्शन को और हम लोग ये मानते हैं कि जो बैंक्स ने अब अनॉंस किया है जैसे स्टेट बैंक ओफ इंडिया ने किया है कि 8% पे दर ले आए हैं तो उससे जो भी फायदा मिलने वाला है वो खरीददारों को और जो बायर्ज हैं घरों के उनको एक ऐसी इंकरिजमेंट मिलेगी कि आने वाले महिनों में वर्षों में जो पेस थी जो गती थी घर बनाने की उसमें बहुत वृद्धी होगी और वृद्धी होने के कारण जो दाम नियूंतम हो गयते पिछले दो तीन वर्षों में वो उसी स्तर पे रहेंगे वो नियुनतम ही रहेंगे और कम ही रहेंगे तो एक बहुत बड़ी आर्थिक प्रनाली में इस शेत्र का यह जो हाउजिंग और कंस्ट्रक्शन शेत्र है उसका एक बहुत बड़ा योगदान रहेगा जीडीपी में और जीडीपी ग्रोथ में भार के कारण तो बहुत महद तो पूर्ण स्टेप लिया गया है और हमें पूरी आशा है कि एक बहुत बड़ी चुनौती है तूथ हाउसिंग फॉर ऑल का जो टार्गिट सेट किया है प्रधानमंत्री जी ने पर वो ज़र एक चीज़ और यहां से सेंस जो मिलता है प्रधानमंत् स्ट्री पर या अफोर्डेबल हाउसिंग पर इस सरकार का तो जोर रही है लेकिन इस बजट में भी बहुत फोकस रहेगा आपको लगता है कि कुछ और बड़े अलान हो सकते हैं इस बजट में जी हाँ आपने बिल्कुल सही फर्माया हम सब की आशा यही है क्योंकि माना गया है कि एंडिये वन में हाउसिंग और कंस्ट्रक्शन और रियल एस्टेट सेक्टर में साथ मिलियन जॉब्स इसका मतलब छे करोड नौकरियां उत्पन हुई थी और इस तरह इस बार भी मानना है कि हर महिने हमें एक मिलियन जॉब्स चाहिए सो अगर दस लाख नौकरियां उत्पन करानी हैं देश में और पांच वर्षों में एंडिये वन में साथ मिलियन शे करोड नौकरियां उत्पन हुई थी तो यही एक शेत्र है जो कि को बहुत बढ़ावा दे सकता है और इस शेत्र को इंकरिज करने के लिए बजेट में भी कोई प्रावधान किये जाएंगे हाल में जो पिछला बजेट था उसमें भी कुछ फाइनांस मिनिस्टर ने अनौन्समेंट्स की थी और अब सब की आशा है कि मिडल जैसे जो एफो जैसे इंकम टैक्स शुरू होता है उसको शायद पांच लाग बढ़ा दिया जाए बैंक्स फ्लश है मनी में तो उनको तीन वर्षों के लिए अगर वो सिर्फ ब्याज लें और प्रिंसिपल का निप्टारा मत करें तो जरूर इससे फाइदा मिलेगा जितनी भी हाउसिंग और कंस्ट्रक्शन कंपनिया हैं उनको भी और खरीदारों को भी जैसे सप्लाई बढ़ेगी उतनी दामनियूंतम रहेंगे तो हमें पूरी आशा है कि आने वाले बजट में जरूर कोई न कोई प्रावधान किये जाएंगे इस शेत्रों को बढ़ावा देने के लिए